हाय, आज है शरद पूर्णिमा और शरद पूर्णिमा माता रानी, माँ लक्ष्मी और विष्णु भगवान का शिव शंकर माँ पार्वती का दिन है। तो चलिए आज बना लेते हैं घर में खीर। तो मैंने एक लीटर दूध लिया है और उसको थोड़ा गाढ़ा कर लिया है। मैं डाल रही हूँ बहुत थोड़े से चावल जो अच्छे से वॉश कर लिए थे और अच्छे से वॉश करके डाले हैं। अब हम इसे धीरे, धीमी आंच पर पका लेंगे। एकदम गैस को कम करते हुए धीमे धीमे पकने देंगे। आप अगर ड्राई फ्रूट्स डालें तो आप डाल सकते हैं। तीन चार इलायची ले लीजिए, इलायची पाउडर डालिए। माँ को इलायची बहुत पसंद है। हमने ये बादाम और काजू को बारीक बारीक काट लिया है, इलायची को कूट लिया है। देखिए थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है हमारी खीर और इसको पकने देंगे पाँच से दस मिनट तो अच्छे से गाढ़ी हो जाएगी। आप देखिए इसे बीच बीच में चलाते जाइए क्योंकि रोकिएगा नहीं, अच्छे से पकेगी। माता रानी को मिश्री बहुत पसंद है तो हम डालेंगे आज खीर में मिश्री। तो ये जो धागे होते हैं इस तरह के, उनको निकाल लेंगे और अच्छे से फोड़ के एक बार धागा ज़रूर चेक कर लेंगे कि कोई धागा तो नहीं है इसमें। और हम डाल देंगे खीर में मिश्री और फिर उसको हम अच्छे से एक बार पका लेंगे, जिससे कि जो पानी बनेगा उसका वो अच्छे से पक जाए। फिर डाल देंगे जो हमने बादाम या इस तरह से थोड़े से मैं गार्निश के लिए निकाल लूँगी और बाकी सब डाल देंगे। आप ड्राई फ्रूट्स अपने मन से डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो डालिए। इलायची पाउडर डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। आप केसर भी डाल दें इसमें थोड़ी सी और मिक्स करें। थोड़ा सा नारियल नारियल आप ज़रूर डालें खीर में थोड़ा सा, और अगर हो सके तो माता रानी को चढ़ाएँ। तो हम इसे खीर में ही मिक्स कर देंगे। और देखिए खीर हमारी एकदम रेडी है। हम थोड़ी सी उसकी ऊपर से काजू और बादाम को डाल देंगे।
तो आप इस तरह से ऊपर से डाल दीजिए काजू और बादाम, जो भी आप डालना चाहें। और बस थोड़े से माता रानी के जो उनको गुलाब अति प्रिय है उससे सजा दें। इस तरह माँ के लिए खीर बनाएँ और माँ को भोग लगाएँ। इस शाम को जब हम पूजा कर लेते हैं तो भोग लगा देते हैं। आप अगर कुछ रखें तो चांदी के बर्तन में इसको रखें या फिर हो सके तो मिट्टी का पात्र जो होता है उसमें भी आप इसे रख सकते हैं। तो रात को हम भोग, शाम को जब भोग लगा देंगे, फिर रात को एक थाली में पानी ले लें और उसमें इस प्लेट को, बाउल को जिसमें डाली है आपने खीर, उसमें रख दें और ऊपर से छलनी या कोई कपड़ा हल्का ढक दें। उससे क्या है, पानी रखेंगे नीचे से तो कोई चींटी वगैरह नहीं चढ़ेगी। तो आप उसका ध्यान रखें। आपको अच्छा लगा है वीडियो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिल नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।